हाँ जी बच्चों देखिएगा आज बिल्कुल फ्रेश और न्यू टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं कोस्ट बहुत इंपरेंट टॉपिक है क्योंकि आपके एक्जाम में कोस्ट से रिलेटिड एक थियोरिय कोशन आएगा ही आएगा 100% है कोस्ट से रिलेटिड आपके नुमरिकल से एक्जाम में आएंगे ही आएंगे यह भी 100% शॉर है और कोस्ट से रिलेटिड आपका MCQ भी आएगा ही आएगा, तो तीन कोशन एपने की सामने हैं को सामने में को चायर आगि बेच में कोशन होंगे और उन blank scope को fill करना होगा, बीच-बीच में, लेकिन वो आप जब तक नहीं कर सकते हैं, जब तक कि आपके theory बहुत अच्छी तरीकी से नहीं है, क्योंकि उसका कोई formula नहीं है, कि एक formula दिया और आप में numerical को solve कर लिया, ऐसा कोई formula है नहीं, numerical को solve करने का, theory अगर आपके strong है, तो आप यह समझ सकते हैं कि क्या given और क्या निकालना है, और आप अपना mind यूज करें कि उससी को calculate कर सकते हो, तो theory अगर आपके weak होई, तो आपके हाँ से numerical भी skip हो जाएगा, तो बहुत ध्यान से आपको attention pay करना है, कहीं पर भी कुछ भी sound में नहीं आए, त तो आप उस सीच को repeat करवाईएगा, उस सीच को आप पूछेगा, यह मत सोचेएगा, classes live है, अगर हम पूछेएंगे तो class disturb हो जाएगा, ऐसा नहीं है, आपके doubt जब इस live classes में और आएगा, तो live class और अच्छे हो जाएगी, और ही बच्चों के doubts होंगे, जो कि similar clear हो जाएगा तो बड़े ध्यान से focus करना है, कोई भी doubt होगा, तो उसको आप अच्छे से पूछेगा, पूरा ध्यान अपना chapter पर लगा देएगा, तो कोस्ट के अंदर one by one करके बहुत कुछ है, बहुत कुछ समझना है, लेकिन एक करके ही सब चीजों का हम समझेंगे, सबसे पहले हमारे पास में आता है, explicit cost, और एक हमारे पास में आता है, implicit cost, दो तरीके की लागत होती है, explicit cost क्या होता है, बाहि लागत है, इसको हिंदी में कहते हैं, ऐसी spast लागत, ये भी कहते है, spast लागत explicit cost क्या होता है basically, जैसकि इस समय आप जो है, टूशन में अभी समय क्लासिस लेने के लिए आप आए हैं तो आप मेरे कुछ खर्चों को देख पा रहे हैं कि खर्चों में क्या आप मेरे electricity bill को देख रहे हैं कि सब्सक्राइब करें कि सब्सक्राइब करें हैं लेकिन जब सवाल करें आपनूम इंपर आपने मेरी महनत जो मैं अपनी मज़ोरी लगा रहा हूं वो चीज नहीं गिनिए में घर से फिग्साइर लगर के मैंने की लगा दिया आपको लौकप लाइद में दर नहीं आई तो इसको हम अंतर नहीं तलागत भी कहते हैं, implicit cost भी कहते हैं, एक example समझते हैं, आप किसी दुकान पर आप जाहिड सी बात आप जाते हैं, सामान खरीचते हैं, तो इस दुकान में जब आप सामान भरा हुआ देखते हो, मानले कि एक लाख रुपए का समान उसकी दुकान में भरा हुआ है, तो जो लाख रुपए का समान उसकी दुकान में भरा हुआ है, पैसकी बात करता हूँ, एक दुकान में आप गए, एक शॉप पे गए और आपने बहुत सारे आपने यहाँ पर आर्टिकल्स देखें बहुत सारे आर्टिकल्स देखने को मिले और यह आर्टिकल्स आपके पास में जो है एक लाख रुपए के आपको गुड्स देखने को मिल रहे हैं पूछा भी कितने का माल बरवार रखा है टो एक लाग रुपर का मावाई रख रटा है जो भी सामान दिख रहा है आपको को बिस्कe Talk dipped फीर राइज लिख रहा है जो भी रासना का सामान दिख रहा है लाग के समान आपको नजर आए वो अपने पूचा संगा बता दिया तो इस कोस्ट को हम क्या बोलते है exactly है खना अब इसमें इंप्लिशिट कोस्ट कहां है तो सेम मैं इस अधकन की बात कर रहा हूं इस दुकान पर आप गए बच्चे इस दुकान में वो सामान तो आपको जो आपको दिख रहा है लागत हो तो आपका एकस्प्रिसिश को चाहिए लेकिन उसने जो दुकान अपने घर को ही दुकान बनाया हुआ है उसने अपना जो एक फ्लोर उसने ग्राउंड फ्लोर अपना जो है दुकान में यूज कर रहा है उसका किराया आ आप अपने खुद आप अपने घर में दुकान खोलिया, मालिजी आप सब किराया जो है 5,000 रुपे और आपको 3,000 रुपे महिने की कमाई हो रही है, तो क्यों खोलोगे दुकान, इस अच्छा तो आप किराय दीथोगे, चलेए 5,000 सब्सक्वाइब कर दोकान से क्माई हो जाएगा कर दो लागते भी तो आपको देखनी होंगी ना कि मुझे फाइदा हो रहा है नहीं हो रहा है इक तो मेरी महनताना निकल रही है निकल दूसरे कि जो मैंने अपना सामान लगाया हुआ है वो भी तो मेरा कोस्ट है तो ये जो दो चीज है एक जो ये वैक्तिक काम कर रहा है ये और दूसरे जो ये आपके पास में ये शौप है ये दो ये अंतर नहीं तलागत है जो कि आपको इस पर नदर नहीं आई इसी परकार स जब भी आप कोई छोटा मोटा वेवेसाई करेंगे तो कुछ समान खरीद करके आप लाएंगे और कुछ समान आप जो अपने घर से ही अरेंज कर लेंगे कि आपने बैठने के लिए चेयर घर से लिया आया आप ठीक है ना सिलिंडर भी फिलाल आपने स्टार्टिंग में अपने घर से ही उसको अरेंज कर लिया आपने कुछ बरतन आपने अपने घर का इस्तेमाल कर लिया तो वो सब जो लागते हैं वो भी तो भाई फिरी में नहीं है ना तो वो सारी लागते हैं जो सारी कोस्ट है उसको इंप्लिसिट कोस्ट कहते हैं और जो रो मेटिर वगेर आप लेकर क्या है वो आपका एक्स्प्लिसिट कोस्ट है तो आपको संजमा आ गया एक्स्प्लिसिट कोस्ट क्या होता है इस पस्ट लागर जो सबस्ट रूप पे सबको नजर आए और इंप्लिसिट कोस्ट क्या यह बात सम्झमा आगे आपको दोनों क्या होती है तो वह बात कह रहा है कि it is the actual money expenditure जो explicit cost होता है ना उसमें सचमें पैसा खर्चा होता है लेकिन जो implicit cost होता है उसमें सचमें पैसा खर्चा अब मैंने अपने घर से चेर लाया तो मैंने अपने अपको पे थोड़ी कर रहा है मैंने अपना घर के दुकान पर लगा दिया है तो उसको मैं अपने आपको रेंट थोड़ी दे रहा हूं कि implicit cost में सचमें expenditure नहीं होता है अपने उपर बट वो कहीन कहीं consider तो करने पड़ेगा न आपको लेकिन explicit cost में जैसे आपको पढ़ा रहा है तो मैं कुछ निशोर्स का यूज कर रहा हूं लेबर यूज कर रहा हूं यह सारे चीज़े resources हैं इसको हम factors भी कहते हैं एक ही चीज़े तो अगर मैं factors को लेकर क्या आऊँगा तो उस पर मेरा कुछ खर्चा होगा न तो यह मेरा क्या हो गया explicit cost हो गया देकि वहीं बात करता है implicit cost की so it is the estimated value of the input supplied by the honors basically मैंने अपने मकान का जो किराया है अपने आपको मैं पे नहीं करूँगा लेकि मैं एक estimation लगाऊँगा कि यह मेरा किरायत इतना बनता है अपनी salary मैं खुद को पे नहीं करूँगा बड़ एक estimation तो लगाऊँगा कि मेरी salary इतनी बनती है तो यह estimated cost होता है clear है for example interest on capital अगर मैंने अपना पैसा लगाया अपने business के अंदर तो क्या इसका interest नहीं बनता है कहीं हो लगाता तो क्या मुझे इसका interest मिलता नहीं बैंक वरक्ता तो क्या मुझे इसका ब्याज नहीं मिलता तो यह भी तो cost है ना लेकिन मेरा पैसा है तो फिर मैंने उसको actual में interest pay नहीं करना पड़ रहा है तो कहीं नहीं आएगे लेकिन फिर भी वह implicit कोस्त होता है कोस्त की कैटिगरी में वह आपका आएगा एक ले बच्चे तो यह सारे के सारे क्या होती है implicit कोस्त और explicit कोस्त के बीच में difference अब दोनों के बीच का difference अगर आप बात करेंगे तो इस दा पेमिंट में ट्व आउटसाइडर फोर हारिंग दा फेक्तर सर्विसेश आउटसाइडर को हम पेमिंट करते हैं बहारी लोगों को खुद को नहीं करते हैं अपर पेमिंट नहीं होती एस्सरिमेशन होता है बात करते हैं, बात करते हैं, इसमें सच में पैसा खर्चा होता है, बट इन्वाल्स इंपुट वैल्यू अब दा फेक्टर्स, ओन बाइद फर्म, बात करते हैं, लेकिन बस एस्टिमेशन उस दिश्का रखता है अपने पास, यह भी कोस्ट है, आप किराया दे रहे हैं, आप किसी की मज़्दूरी दे रहे हैं, आपने इंस्वरेंस करवा रखा है, तो यह सब जो खर्चा नजर आ रहा है, इस सब आपके पास में क्या है, एक्स्प्लिसिट कोस्ट है, लेकिन इंटर्स उन कैपिटल, मैंने अपना खुद का पासा लगा रखा है, उस तो मेरा ब्याज बनता है, लेकिन वो कंसिडर मैंने नहीं कर रखा है, मैं लगा उसको मैं पे नहीं कर रहा हूँ, तो यह मेरा एक एक्सामपल हो गया किसका, इंप्लिसिट कोस्ट का, तो आपको अच्छे समझ में आ गया, एक्स्प्लिसिट कोस्ट क्या होता है, और इंप्लिसिट कोस्ट क्या होता है, बात करते हैं बच्चे हम आगे, टोटल फिक्स कोस्ट के, टी एफ से के, टोटल फिक्स कोस्ट क्या होता है, तिए बहुत सारे कोस्ट आएंगे, one by one करके सबको पढ़ेंगे, अब ही हम पढ़ने जा रहे हैं, टोटल फिक्स कोस्ट, जिसको हम टी फिक्स कोस्ट, तो टी एससी भी कहते हैं, अब टोटल फिक्स कोस्ट क्या होता है, उस बात को समझे, नाम से clear है, इसको हम जो है, स्थाई लागत कहते हैं, कुल स्थिर लागत भी कहते हैं, इसको हम हिंदी में, बंदी लागत, उपरी लागत, ओवर हेड्स, ये सारे इसके नाम है, बट आपको जो जो जनरली टी एफ सी वर्ड आपको देखने को मिलेगा, क्लिर है, और हिंदी म हैं, बहुत सारे सब्द एक चीज के लिए इस्तमाल हो जाते हैं, अगर ऐसे कोई चीज है, बंदी लागत, उपरी लागत, इस्थाई लागत, अचल लागत, कुछ ऐसे सब्द हैं इसके लिए हिंदी में, और इंगलिस में आपको एक ही सब्द मिलेगा, आपको बेसिकलि आप producer behavior को unit चल रहा है आपका, तो यहाँ पर हमें producer के behavior को समझना है, तो आप अच्छे से तब समझ पाओगे जब आप अपने आपको as a producer consider करेंगे, तो यहाँ पर आप सब यह सोचे कि आप एक क्या है producer है, और जब आप producer है तो आप community को produce कर रहे हैं, अब जब community को produce कर रहे हैं तो as a producer, आपको यह पता है कि जब आप अपने output को increase करते हो, तो ऐसे तो हवा में output बनेगा नहीं, उसके लिए आपको factors लगाने पड़ेंगे, आपको labor लगाने पड़ेंगे, आपको raw material लगाना पड़ेगा, तो जैसे जैसे आप अपने output को increase करते हो, तो आपका cost भी बढ़ करते हैं, क्योंकि आपका output level increase हो रहा है, तब भी उस cost पर कोई फरक नहीं पड़ रहा है, वो cost उतना ही रहने वाला है, और output level अगर आप decrease करते हैं, तब भी वो cost decrease नहीं होने वाला, वो cost उतना ही रहेगा, इवन आप output level आपका zero हो, कुछ भी आप लक्शन नहीं कर रहे हैं, तब भी आपका cost जो है, उतना ही रहेगा, अब आपका सरी कैसे possible है, एक example लेते हैं, इसको समझने के लिए, मेरा जो है, जो है, जो टूशन है, इसका जो है rent, अगर मैं ज्यादा number of batches पढ़ाऊं, तो मैरा rent नहीं बढ़ेगा, उतना ही रहेगा, कम number of batches पढ़ाऊं, तब मुझे उतना ही rent पे करना पड़ेगा, मैं से excuse नहीं दे सकता हूं, कि मैंने इस पर batch कम पढ़ाएं, rent मुझे उतना ही पे करना पड़ेगा, मैं tuition को बंद करके कहीं, घुमने चला जाओ महिने बर के लिए, तब भी मैं जब आऊंगा, तो मुझे rent को पे करना ही पड़ेगा, तो जब मेरा production level increase हो रहा है, तब भी मेरा cost उतना ही है, production level मेरा decrease हो रहा है, तब भी मेरा cost उतना ही है, even production level मेरा zero है, तब भी मेरा cost उतना ही है, तो ऐसा cost जो कि production level में changes के साथ साथ में changes ना हो, उस cost को हम बोलते हैं, fix cost, इसलिए इसका नाम रखा है है, हमने क्या, fix cost, total fixed cost, तो ुआटिटी है क्यू जीरो प्रलख्षन कर रहा हूँ और मैं बात कर अधिक की हैं तो माल लेजिए हजार रुपए मेरा कोस्ट आ रहा है अगर में एक कर प्रशिंड करता हूँ तो मेरा Do जाएगा एक हजार रुपे ही रहेगा अगर मैं दो इन डिर्ट करता हूँ तो मिरा टोटल फिक्स कोस्ट कितना रहेगा है और अगर मैं थ्री दाप्लक्षिन गरता हूँ तो और फाइव डिक्स गरता हूँ तो मेरा आउट्पूट लेबल इंक्रीज हो डिक्रीज हो या जीरो तब भी मेरा कोस्ट सेम रहता है तो यह एक एक एक्जामपल है किसका टोटल फिक्स कोस्ट था क्लेरे बच्चे अब टोटल फिक्स कोस्ट की इपनी पैचान है यहां साब एक पैचान कर सकती हो कि जीरो आउट्पूट लेवल पर भी जो कोफ्ट है ड़ा करते हैं तर भी महालिक उन हम बात करते हैं याँ पर आपे अर्याली होनदा है कि यहीं से एक टम और क्लियर क्लेज़ेंशे को समझ लीजिए कि यह बच्छे जो ग्राफ आब देख रहे हैं। यह आपको ग्राफ का ओरीजन है। । आपका एक्स सीस पॉजिटीव ग्राफ का वाई एक्स से यहां पर आपका क्वांटिटी रिपेजन ओ रहा है और यहां पर मैं आपका टीफ छी cucumber कर रहा हूं तो आपका जो टोडल फिक्स कोस्ट का जो आपका ग्राफ है वह यह ग्राफ है टी एफ सी दिस वर यह क्यों है ऐसा ग्राफ आपका क्योंकि जब आपका आउटपुट जीरो है तो जब आउटपुट जीरो है तो कोस्ट कितना है इतना लेवल यह और जब आउट आपर रहा है कि आपका पड़ाया नहीं कि कोश्ट में कोई पिश्ट लिए हम यहां पर यह कहेंगे कि जो आपका जो आपके पास में टोडल फिक्स कोस्ट है वो पैलल टू X-axis है यह कौन सेक्सिस है हमारा यह X-axis है तो क्या X-axis के पैलल है तो अभी आपका MC-Qs में कोशिन आया था TFC के ग्राफ के वारे में MC-Qs में आया था किसका ग्राफ कैसा होता है तो इसका ग्राफ पैलल टू X-axis होता है य एक्सिस नहीं पैलल टू इक्सिस के समाना अंतर है तो यहां पर आपको इच्छी है च्छी क्या होता है एवरेज फिक्स कोस्ट देखिए बच्चे मैं बात करता हूँ यहां पर AFC, AFC से भी MCQS एक कोशन बनता है देखेगा, नाम क्या है, Average Fixed Coast Average क्या होता है, पहले इस बात को समझी आप Average का मतलब होता है, किसी भी चीज को सब में बराबर-बराबर बांड देना इस तो कहते हैं, Average करना आप तीन भाई भेहने, एक को दस रुपए को महमान देके चला गया और एक के हाथ में 20 रुपड़ा गया, एक के हाथ में 30 रुपड़ा गया महमान के जाते ही घर में आपने शुरू कर दिया जगड़ा, तो पापा ने क्या करा, तीनों से पैसे खट्टे किये 10 रुपए भी, 20 रुपए भी, 30 रुपए भी और लड़ाई ही खतम हो जाए इसलिए को अग klein जेम में रखे चली नहीं गये, बाट है आपमें तो 60 रुपए आपके पास में, एक खटे वे उनके पास में, उन्होंने क्या गरा, तीन से डिवाइड करा, और तीनों बच्चों को 20-20 रुपए दे दिये, ताकि लड़ाई ही खताम है, तो उन्होंने क्या गरा, सब में बराबराबर बाट दिया, तो basically average 20 क्या है, average है, तो च चीजों को बराबर बाटना है, और अगर आपको average दिया हुआ है, तो इसका मतलब यह हो, कि सब में बराबराबर इतना बटा हुआ है, यहाँ पर मुझे AFC calculate करना है, तो क्या करना है, बराबराबर बाटना है, अब जब बराबर बाटना है, तो सवाल यह पैदा होता है, कि किस चीज को बाटना है और किस चीज में बाटना है, दो चीज है न, किस को बाटना है और किन पर बाटना है, दो सवाल आगे न, बराबर बाटना है तो, तो सबसे पहले आप average निकाल रहे हैं किस चीज का, average किस चीज का है, average किस चीज का है, average है बच्चे यह, fixed cost का, तो इस एक सिच को बाटना है बहु लिखावा रहता है उसी को देख करके पता रहता है जिसको को बाटना है कि तो हमें basically total fixed cost को बाटना है किसको जिसका हम average निकाल रहे हैं उसके total सेबाह जाता है यहीं से numerical की understanding लेकि चलिए आप तो हमें average निकालना है fixed cost का तो हमें total fixed cost को बाटना है अब सवाल है कि किस में माटना है तो आपको अपने outputs में माटने है आपकी quantity में माटने है अपने units में माटने है अपको clear है units पर कैसे बाटनेंगे for example TFC आपका 1000 आपका जो है total fixed cost आ रहा है production कुछ कर रहा आपने तो आप इसका formula आपका बनता है कि आपको total fixed cost बाटना है और किसे बाटना है quantity बाटना है तो जैसे आप 1000 को 0 से divide करोगे तो आपका not defined आएगा है जीरो से किसी भी संक्चा को भाग करते तो infinity होता है कि जीरो से भाग करते हैं जब 0 को भाग करोगे तो 0 आंसर होता है अब यहां से divide कर रहे हैं जीरो आज और तो आपका आंसर नौट डिफाइन होगा तो यहां पर आपका not defined आया और यहां पर आपका 1000 को एक पर माटवके तो बात अब लोगे 10ije तो सब्सक्राइब कर दो 500 और यहां पर 300 300. Kendra नो और यहां पर आपका GEE आप पता लग रहे हैं कैसे आया यह आपका Een ऐसी को और रहा है एप ना एक यह क्या आगे आपका एक अब बताओ मुझे मैंने एक आपको फॉर्मला दिया आपर ऐसी इक वस्टू टी एफसी अपान कॉंटिटी तो बताएं बच्ची क्या टी एफसी कभी भी जीरो हो सकता है तो टोडल फिक्स कोस्ट कभी जीरो होगा नहीं जब भी फर्म कोई भी है एवन वह अपना प्रडक्शन जीरो कर दे तब भी वह जीरो तो इसके जीरो को सवाल ही पैदा नहीं होता तो कभी भी नुमिनेटर जीरो दिखेस्ध जीरो आपने जब भी आंसर पाया है उसे सिस्थी में पाया है जब आपका नुमिनेटर जीरो अगर को बहुत है भी बहुत नहीं होगा नेगेटिव का सवाल भी पाइदा नहीं होता है नेगेटिव होने के लिए नुमिनिटर और डिनिमिनिटर में से एक चीज तो नेगेटिव होनी चाहिए तो ना तो TFC जीरो नहीं होने को त्यार है तो नेगेटिव कहा जाएगा और आउट्पूट आपका नेगेटिव कैसे हो जाएगा ज्यादा आप आउट्पूट जीरो कर सकते हैं माइनिस पर चीज़ें पढ़ यूज करेंगे ए बच्छे तो कभी भी आपका जो है ऑलवेस इसका मतलब क्या है इसका मतलब कि अलबस ग्रेटे देन जीरो रहेगा, बांते हैं स्वीच को, जब वो जीरो ही नहीं होगा, नेगटिव नहीं होगा, तो हमेशा AFC का रिजल तो क्या रहेगा, जीरो से हमेशा बढ़ा रहेगा, से लेकिन आउटपूट बढ़ने के साथ सा sniff RAW देख रहे हो वैसे आपका ऐसी क्या हो रहा है है जिसमें बढ़ रहा है जिन में बढ़ रहा है के लिगов चीज बढ़ रही है। तो वो कम-कम शेरी नहीं होती हो चली जाएगी है फेला रही 1001 वह जहार दो में बढ़ रहा है हुई-जहर तीन मटरा वह छार नहीं मटर रहा है वह जहर पांच बढ़ रहा है तो आपको तो बढ़ता जारा है लेकिन वगोगेगा तो इसलिए आपका आपका दिद्रे कम होता चला जाएगा तो अगर मैं एस्टी के ग्राफ की बात करूँ अगर देखिए यहां पर आपके पास में एस्टी है और यह कॉंटिटी है एस्टी ग्राफ लब लब कुछ इस तरीके से डाउन जाएगा आपका oh mybase yeah रहर से औप बढ़ेगा वैसे आटि यहले सी घॉन करेगा यह सब्स्क्राइए जीरो हो गया जब भी जीरो कभी होता ही नहीं है एक ले बच्चे तो जैसे आउपट बढ़ेगा वैसे वैसे एक्जर का नेचर का था रहेगा डिक्रीजिंग एम सी के उसका कूश्य नहीं क्लेर है तो आपको टीसी और एप्सी समझ में आ गया है थाजे तो नब ये प्लिएक क्या बात करता है अब टोडल फिक्स कोस्ट का कुछ एक्जामपल में आपको बताज़ेता हूं है तो फिक्स कोस्ट का जैसे कि रंट हो गया। फिक्स रहता ह तो आप देखिएगा चाहे आउटपुट हो या ना हो लोकडाउन में चाहे वो ट्रेन बंद हो जाए नहीं चल रही है तब भी लोको पाइलेट के को और जो रेल्वे करमचारी उनको तंखा मिलेगी मिलेगी क्या प्लक्षिन हो या ना हो जो प्रमानेंट इंपलोई की अग्या प्लक्षिन लेट्या सबयां तौश्ट ऑंद रही है तो यहां पर आपसे क्या रहे हैं फिक्स कोस्ट रफट विच डूट वैरी डेरेक्ली विद लेवल आउप डूपूट जो कि आउट्पूट लेवल के साथ साथ में डेरेक्ली वैरी नहीं करता है बढ़ा तो चलो यह भी बढ़ गया और पूट कम हुआ तो यह भी कम हो गया इसके साथ में वह वेरी नहीं करता है तो यह इसको आप जो है न इंडिरेक्ट कोस्ट भी कर सकते हो इसका आप पूट से कोई लेना देना है ही नहीं क्लेरे बच्चे एक जामपर रैंट ऑफ और इंट्रेस्ट अन लॉन अब मैंने की से भाइंक से उधार ले रखा है मैं को ब्यास देना है अब मेरे प्लक्शन लबल ज्यादा हो कम हो यह जिरो से बैक को आ लेना देना है जुसका ब्याद बनता हो तो मुझे देना ही बढ़ेगा तो इसलिए बैसर भी क्या है मेरे पेलिए एक X Remorse of Salary of Permanent Staff पर standards के डांप huge Salary Insurance अब मैंने इंस्वरेंस करेवार रख्या है अपनी company को अब company को च्छाद़गे कर रहे हैं बढ़ा अमर्दमन कहले हैं उससे हमें पर studied τις के towards प्रिक्स कोस्ट के एक्जाम्ब के तौर पर यहां पर एक टेबल देख सकते हैं कि जहां पर आउट्फूट लेबल बढ़ रहा है बड़ आपका अंस्टेंट है और यह ग्राफ जो और लिए मैंने अभी आपका बनाया है एक्जाम्ब जब ग्राफ बना होना आप तो आपको पेपर होता है तो महां पर एकुरेट ग्राफ ऐसे भी निमनेगा आपका तो इसलिए फ्री हैं डाग्राम आप उसको नंबर डालने की नहीं है बागी काम पूरे प्रपर ऐसे ही होगा क्लेरे समझ गए चले पहले इसको आप नोट करें अब क्या है तो लगिट deemed perfect semagता युराम प्री रखर करेंज से बात्ता है मैं तो ओम आप तो करें आपको क्या प्राफं भी तो दो सकती, क्योग्यदश ए्राफं दो